हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, अगर आप स्टॉक्स में ट्रेड करते हैं, इंट्राडे करते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स को फाइंड आउट कर सकते हो। और बहुत सारे लोग आरएसआई या फिर मूविंग एवरेज का यूज करते हैं, तो आरएसआई के अकॉर्डिंग जो स्टॉक ओवरबॉट और ओवरसोल्ड हो चुके हैं, तो एक क्लिक से, सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल क्लिक से आप उन स्टॉक्स को फाइंड आउट कर सकते हो। और यहाँ पर मूविंग एवरेज क्रॉसओवर वाले स्टॉक्स भी आपको सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल क्लिक से मिल जाते हैं। तो वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इन ऑप्शंस को। तो सबसे पहले आपको ओपन करना होगा scanx। ये जो scanx है, अगर फ्रेंड आपको इसका यूज करना है तो इसके लिए आपको अपना अकाउंट ओपन करना होगा Dhan पर, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप ओपन कर सकते हो। अगर आप अपना अकाउंट ओपन नहीं करोगे तो फिर देखो इसके अंदर कुछ ऐसे ऑप्शंस होंगे, कुछ ऐसे फीचर्स होंगे जिनका यूज आप नहीं कर सकते हो। अगर उन फीचर्स का यूज करना है तो आपको अपना अकाउंट ओपन करना होगा और उसके बाद यहाँ पर लॉगिन करना होगा, ठीक है। तो अगर जिसको भी अकाउंट ओपन करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप ओपन कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो scanx ओपन करने के बाद इस तरह से हमारा होम पेज ओपन होगा। होम पेज पर आने के बाद सबसे टॉप पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्क्रीनर्स का, इसको ओपन करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये कुछ ऑप्शंस मैं बता चुकी हूँ पहले भी, जैसे कैंडलस्टिक स्क्रीनर का, price and volume screener, intraday screener भी मैंने बता दिया है, डिटेल में वीडियो है, आप देख सकते हो, चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट देखो आज हमें यहाँ पर देखना है टेक्निकल स्क्रीनर का ऑप्शन। तो चलो इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे ही ओपन करेंगे इसके अंदर जो भी ऑप्शंस होंगे, जो भी फीचर्स होंगे वो यहाँ पर शो करेंगे। सबसे पहला है यहाँ पर death crossover, उसके बाद है golden crossover, उसके बाद है momentum stocks, overbought RSI stocks भी और ओवरसोल्ड आरएसआई स्टॉक्स भी। जो लोग आरएसआई का यूज करते हैं उनके लिए तो बेस्ट होने वाला है, और जो लोग मूविंग एवरेज का यूज करते हैं तो यहाँ से आप पता लगा सकते हो कि कौन से स्टॉक बेयरिश है और कौन से स्टॉक बुलिश है। तो एक एक करके यहाँ पर हम देख लेते हैं। नेक्स्ट देखो एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा रेजिस्टेंस ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स भी। यहाँ पर देखो रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस थ्री ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स भी आपको मिल जाते हैं। इसी तरह से सपोर्ट ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, और रेंज में जो स्टॉक्स होंगे वो भी यहाँ पर शो करेंगे सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल क्लिक से। तो चलो इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं death crossover स्टॉक्स को। इसको ओपन करेंगे तो जो स्टॉक्स बेयरिश होंगे, जिनका ट्रेंड बेयरिश चल रहा होगा, वो यहाँ पर शो करेंगे। यहाँ से देख सकते हो कि कौन सा ईएमए यूज किया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर इसकी डिटेल दी हुई है, आप यहाँ से पढ़ सकते हो। अब यहाँ पर देखो कुछ स्टॉक्स हमारे सामने जो है ओपन हो चुके हैं, ठीक है। कितने स्टॉक्स हैं यहाँ पर, बारह स्टॉक्स हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर देखें तो सबसे पहला है यहाँ पर पीएनबी। अगर इसकी डिटेल देखनी है तो देखो यहाँ पर कुछ डिटेल दी हुई है, जैसे पीई रेशियो देख सकते हो, वॉल्यूम देख सकते हो, मार्केट कैप भी देख सकते हो। अगर इसको बाय सेल करना है तो डायरेक्टली यहाँ से आपको मिल जाता है ऑप्शन बाय और सेल करने का। और अगर चार्ट ओपन करके देखना है इसका तो यहाँ से आप जो है चार्ट भी ओपन कर सकते हो। तो ये हमारे सामने जो है चार्ट ओपन हो जाएगा किसका, पीएनबी का। इसमें जो ईएमए यूज किया हुआ है वो कौन सा ईएमए है, 100 और 50 ईएमए यूज किया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग जो इसका क्रॉसओवर हो रहा है वो death crossover है, यानी कि ये स्टॉक कौन सा है, बेयरिश स्टॉक है। इसी तरह से अगर आपको देखना है यहाँ पर सेकंड एक बार ले लेते हैं एनएमडीसी का चार्ट, तो जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये भी चार्ट का जो स्ट्रक्चर है ना, यहाँ पर देख सकते हो क्या है, बेयरिश है। तो ये कौन से स्टॉक है जिनमें death crossover हो रहा है। नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पर फिर से आ जाते हैं टेक्निकल स्क्रीनर में। अब यहाँ पर देखते हैं golden crossover वाले स्टॉक्स, यानी कि वो स्टॉक जो बुलिश होंगे, जिनका ट्रेंड चल रहा होगा अप, जो स्टॉक बुलिश होंगे वो शो करेंगे, ठीक है। इस पे क्लिक कर लेते हैं, यहाँ से आप डिटेल पढ़ सकते हो, देखो लिखा हुआ है सजेस्टिंग बुलिश ट्रेंड्स, ठीक है। और इसकी यहाँ पर स्ट्रेटजी भी दी हुई है, कौन सा ईएमए है, तो यहाँ से आप पढ़ सकते हो, देख सकते हो। तो चलो यहाँ पर कोई स्टॉक ओपन कर लेते हैं, आलोक इंडस्ट्री का ही चार्ट देख लेते हैं एक बार ट्रेडिंग व्यू पर। तो इसका चार्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है, प्राइस क्या हो रहा है, मूव कर रहा अपसाइड। तो यहाँ पर जो क्रॉसओवर हो रहा होगा वो कौन सा होगा, golden crossover. तो इस तरह से जो है आप सिर्फ और सिर्फ सिंगल क्लिक से बुलिश और बेरिश वाली स्टॉक्स को जो है सेलेक्ट कर सकते हो मूविंग एवरेज के अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर से आ जाते हैं यहाँ पर टेक्निकल स्क्रीनर में। नेक्स्ट देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मोमेंटम स्टॉक्स, जिन स्टॉक्स में मोमेंटम चल रहा होगा, क्लिक करके देख लेते हैं। तो मोमेंटम जो स्टॉक्स होगा इसकी जो स्ट्रेटजी है वो यहाँ पर शो कर रही है, आप देख सकते हो कि इसमें क्या-क्या चीजें यूज हुई हैं, उसके अकॉर्डिंग ये स्टॉक्स हैं। यहाँ पर हम पीसीबीएल का चार्ट देख लेते हैं ओपन करके, इसका चार्ट हम ओपन कर लेते हैं। तो इसका मोमेंटम देख सकते हो, ये कौन सा स्टॉक है, मोमेंटम स्टॉक है। लगातार मार्केट यहाँ पर मूव कर रहा है, यानी जो ये स्टॉक है लगातार इसमें मूवमेंट चल रही है। तो अगर आपको भी मोमेंटम स्टॉक्स चाहिए तो सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल क्लिक से यहाँ से आप जो है सर्च कर सकते हो। एल टी फूड्स का अगर देखना है तो चलो इसका भी चार्ट एक बार ओपन कर लेते हैं, इसका भी देख लेते हैं। तो ये भी क्या है, इसका भी मोमेंटम चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको मिल जाते हैं मोमेंटम वाले स्टॉक्स भी। फिर से आ जाते हैं टेक्निकल स्क्रीनर में। नेक्स्ट यहाँ पर आपको मिलेगा ओवरबॉट आरएसआई स्टॉक्स और ओवरसोल्ड आरएसआई वाले स्टॉक्स भी आपको मिल जाते हैं। तो चलो एक बार ओपन कर लेते हैं ओवरबॉट आरएसआई वाले स्टॉक्स को। देखो इसकी स्ट्रेटजी यहाँ पर दी हुई है, ठीक है। जिन स्टॉक्स में जो आरएसआई है वो 70 अबव है तो वो स्टॉक्स यहाँ पर शो करेंगे, ठीक है, यानी कि उसमें एक करेक्शन आ सकता है। सपोज यहाँ पर हम ले लेते हैं ट्रेंड, इसका चार्ट एक बार ओपन कर लेते हैं। अब देखो यहाँ पर जो चार्ट है, प्राइस यहाँ पर ऑलरेडी इतना मूव कर चुका है, तो अगर आप आरएसआई का यूज करोगे तो वहां पर आरएसआई के अकॉर्डिंग ये स्टॉक क्या हो चुका है, ओवरबॉट हो चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर देख लेते हैं फिर से दूसरा स्टॉक, यहाँ पर कोलगेट का देख लेते हैं एक बार। तो कोलगेट भी देख सकते हो कि लगातार मूव किया है, तो ये भी शो कर रहा है कौन सा स्टॉक है ये, ओवरबॉट आरएसआई के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट यहाँ पर आ जाते हैं फिर से टेक्निकल स्क्रीनर में, आपको यहाँ पर देखना होगा ओवरसोल्ड सपोज, तो इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर वो स्टॉक शो करेंगे जिनमें आरएसआई बिलो है, कितना 25, जिनका आरएसआई 25 बिलो है, तो वो स्टॉक्स यहाँ पर शो करेंगे, ठीक है। तो चलो इसका चार्ट एक बार ओपन कर लेते हैं यहाँ पर।
फ्यूजन का। तो देख सकते हो यहाँ पर ये जो स्टॉक है वो क्या हो चुका है, ओवर सोल्ड हो चुका है, बहुत डाउन आ चुका है। ठीक है, तो इस तरह से आप जो है यहाँ पर आरएसआई के अकॉर्डिंग भी जो है स्टॉक्स को फाइंड आउट कर सकते हो। तो चलो फिर से आ जाते हैं यहाँ पर टेक्निकल स्क्रीनर में। इसी तरह से आप इन सारे ऑप्शंस का यूज कर सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, कुछ ऑप्शंस मैंने यूज करके बता दिए हैं, सेम वैसे ही यूज करना है। अब यहाँ पर देखो सपोज आपको रेजिस्टेंस ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स देखने हैं या फिर आपको सपोर्ट ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स देखने हैं, आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने ये स्टॉक्स ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर देखो सब कुछ लिखा हुआ है, पूरी डिटेल लिखी हुई है। तो यहाँ से आप जो है रेजिस्टेंस ब्रेकआउट वाले स्टॉक्स को सर्च कर सकते हो। अब देखो एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा आपको स्क्वीजिंग रेंज का, जो स्टॉक रेंज में होंगे वो शो करेंगे। चलो इस पर क्लिक करके देख लेते हैं। क्लिक कर लिया और यहाँ पर हम ले लेते हैं भारती एयरटेल, इसका चार्ट एक बार ओपन करके देख लेते हैं। तो देखो ये स्टॉक क्या है, रेंज में चल रहा है। ठीक है, तो रेंज बाउंड वाले आप जो है एक क्लिक से उन स्टॉक्स को देख सकते हो जिसमें रेंज बनी हो, नैरो रेंज। नेक्स्ट यहाँ पर सपोज टाटा टेक का भी चार्ट एक बार देख लेते हैं ओपन करके। देखो चार्ट में इसलिए ओपन करके बता रही हूँ कि जहां पर आपको चीजें क्लियर हो जाएं। तो ये भी देखो यहाँ पर एक रेंज के अंदर चल रहा है, छोटी सी रेंज बनी हुई है, उसी के अंदर ये मूव कर रहा है। ठीक है, तो बहुत छोटी सी रेंज है। अगर इसी तरह से आपको देखना है पीएनजी, चलो इसका भी चार्ट ओपन कर लेते हैं। ये भी देख सकते हो कि एक रेंज के अंदर मूव कर रहा है। तो आपको अगर रेंज बाउंड वाली स्टॉक्स चाहिए तो आप इस तरह से यहाँ पर सर्च कर सकते हो। तो फ्रेंड कैसा लगा आपको ये ऑप्शन टेक्निकल स्क्रीनर का, जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में। काफी अच्छा ऑप्शन है, जो लोग आरएसआई या फिर मूविंग एवरेज का यूज करके स्टॉक्स को सर्च करते हैं उनके लिए बेस्ट रहने वाला है। तो अगर आपको भी इस ऑप्शन का यूज करना है तो आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो धन पर, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend good bye and thanks for watching.